नमस्कार दोस्तो जै बजरंग बली दोस्तो हर किसी को आज के समय में अच्छी लाइफ चाहिए इसमें पैसा भी हो सक्सेस भी हो और सब सुख भी हो लोग इसे पाने के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन कई बार उन्हें कुछ हाथ नहीं लगता हाला कि कभी किसी चीज को उपाने के लिए पूजा पाठ के साथ साथ मेहनत भी जरूर होती है कई बार मेहनत करने के बाद भी रेजल्ट ना मिले तो उसके साथ ही अगर आपको छोटे-छोटे उपाय कर लेते हैं या इन जोतिशी उपायों की मदद ले लेते हैं तो आपके जीवन में आपको बहु आपसे निवेदन है कि आप किर्पया करके कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरन बड़ी अवशे लिख दे और वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही बैल के बटन को दवाना ना बोले दोस्तो आज के समय में हर किसी की घर में एक तुल्सी का पौदा तो होता ही है घर में हरा बारा तुल्सी का पौदा परिवार की पमित्रता और समर्दी का परतीक होता है तुल्सी के पौदे को चल चड़ाते हुए अगर आप विशेश मंत्र बोल दे तो आपके जीवन में सुक और समर्दी हमेशा के लिए भर जाती है और सुक समर्दी का बगवान विश्णुजी और माता लक्षमी और साथी साथ तुलसी माता से आपको ऐसा बरदान प्राव्द होता है कि आपके घर में धन और सुक एक हजार गुणा बढ़ जाता है वही साथी साथ रोग शोग बीमारी आदी सवी से आपको छुटकारा भी मिलता है तो दोस्तों अगर आपके घर में तुलसी का पौदा नहीं है तो आप अपने घर में एक तुलसी का पौदा अवश्योगाएं दोस्तों हिंदु धर्म में ऐसी मानता है जिसके अनुसार अगर व्यक्ति अपना जीवन जीए तो उसके जीवन में किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं रहती कहा जाता है कि दुनिया में साहेदी ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो परिशानियों से पूरी तरह मुक्त होगा हर किसी के जीवन में दोस्तों थोड़ी बहुत परिशानिया तो होती है या ऐसा कहें तो गलत नहीं होगा कि परिशानी हर व्यक्ति के जीवन का एक हिस्सा है बातें बताई गई हैं, जिनका पालन करने वाला व्यक्ति हमेशा सुखी जीवन जीता है, वहीं जो लोग धार्मिक नियमों का पालन नहीं करते हैं, उनके जीवन में कई तरह के दुख अपना घर बना लेते हैं, सास्त्रों में सूर्य उदय और सूर्य अस्ति के महत्व के ब समर्दी का आशिरवाद भी हमेशा के लिए प्राप्त होता है, सुबह और साम को यानि सूर्य अदय के वक्त और सूर्य अदय के समय पूजा पाठाजी करने से परिशानिया हमेशा के लिए दूर हो जाती हैं, सुबह सूर्य अदय के समय उठकर नहने के बाद सूर्य को और तुल्सी को जल चड़ाना बहुत इसू माना जाता है। तुल्सी के पौदे के बारे में कहा जाता है कि बिना तुल्सी के पौदे के श्री नारायन की पूजा सफल नहीं होती है। ति जो व्यक्ति तुल्सी की पूजा नेमित रूप से करता है उसे श्री हरी विश्नु खुदी प्रसन हो जाते हैं। तुल्सी के पौदे को केवल छू लेने से भी व्यक्ति के सभी पाप कट जाते हैं और उसे सबने सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। व्यक्ति जन्मों जन्मों के पाप से और दर्दरता से हमेशा के लिए तर जाता है। तुल्सी के पौदे को स्वर्क का पौदा भी का जाता है। इसमें कई देवी देवताओं का वास भी माना जाता है। दोस्तों विश्णु कुरान के अनुसार अगर घर के मुक्त के दर्वाजे पर तुल्सी का पौदा लगाये जाए तो इससे घर में हमेशा सुक सांती बनी रहती है। और घर में सकारत्मक उर्जा का परवाव भड़ जाता है। तुल्सी के पौदे को सुबह जल चड़ाने और सांत के समय उसके नीचे एक दीपक जलाने से घर परिवार में सुक सम्रदी हमेशा बनी रहती है। और धन आने के नई-नई मार्ग खुल जाते हैं। दोस्तों जब भी आप सांत के समय दीपक जलाएं तो एक मंत्र जो आज की वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। उसका आपको 11 या 21 बार आपको उसका जाब करना चाहिए। दोस्तों मंत्र है महा प्रसाद जन्नी सर्व सोभाग्य वर्देनी आदी व्यादी हरा नित्य तुलसी तवय नमस्तुते। दोस्तों इस मंत्र का अर्थ है हे तुलसी आप जीवन में सभी प्रकार से सोभाग्य को बढ़ाने वाली हैं। हमेशा आप लोगों की बीमारियों को दूर करके उन्हें सोच्त रखती हैं आपको हमेशा नमस्कार है। दोस्तों इस मंत्र का आपको 11 या 21 बार जाब कर लेने के बाद हाथ जोड़ करके तुलसी महा से अपनी सभी मनुकावनाय को एक बार बोल देना है। उसके बाद आप इस दीपक को उठा करके अपने घर में एक चक्कर लगाएं ताकि सभी जगे सभी घर के सभी स्थानों को तुलसी महा का आशिरवात प्राप्त हो। उसका अशिरवात आपको मातालक्ष्मी और माता तुलसी के दवारा मिलता है। और इसी उपाय से स्रीहरी बिश्नु कभी आपको आशिरवार प्राप्त होता है। जिससे आपके जीवन की धन कमाने की सभी स्भी छाएं पूरी हो जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धे में जाज़ा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहे जैब जरंबली